सत श्री अकाल, you are watching Lockdown Entertainment. तो आज की हमारी दूसरी ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि कुछ टाइम पहले मार्वल्स और डिज्नी प्लस ने अनाउंस की है नई सुपर हीरो या anti hero web series Moon Knight. अब नया कैरेक्टर, नया सुपर हीरो, किसी को कुछ नहीं मालूम इस नए नवेले हीरो के बारे में, क्योंकि इंडिया में कब किसी ने कॉमिक्स पढ़ी है। हाँ, हमारे ज़माने में होती थी कुछ, लेकिन उन्नीस सौ पचानवे के बाद सब टीवी से शुरू होकर अभी तक एट के, थ्री डी, फाइव डी तक आ पहुंचा है। तो ये कैरेक्टर भी मार्वल्स की कॉमिक्स में से ही निकला है और तब कॉमिक्स के टाइम भी और अब सीरीज के टाइम भी इसे डीसी के बैटमैन के साथ कंपेयर किया जा रहा है और कहीं ना कहीं सिमिलैरिटीज हैं भी। लेकिन रास्ते पे चलने वाली कार चाहे देखने में एक जैसी ही हो, लेकिन अलग-अलग कंपनी में अलग-अलग फीचर्स होती हैं और चलाने का एक्सपीरियंस भी अलग ही होता है। और वैसा ही इसके साथ भी कुछ है। अभी वो मार्वल्स वाले हैं तो सुपर हीरो की इमेज कॉपी वाली तो नहीं बनने देंगे। और अब ये सीरीज हमें 30 मार्च को इंग्लिश और हिंदी के साथ साथ बाकी कई साउथ की लैंग्वेजेस में भी देखने को मिलेगी DisneyPlus Hotstar पे। लेकिन इस न्यू सुपर हीरो के बारे में जानने से पहले अगर आप पहली बार Lockdown Entertainment देख रहे हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लो ऐसी ही बढ़िया बढ़िया वीडियोस देखने के लिए। और बाकी कोई भी सवाल हो या मूवी और सीरीज की डेली अपडेट्स के लिए मुझे Instagram पे कांटेक्ट कर सकते हैं Lockdown.Entertainment33 पे, जो यहाँ ऊपर स्क्रीन पे भी फ्लैश हो रहा है। तो अगर इस Moon Night के बारे में कॉमिक्स के हिसाब से जानना है तो मिस्टर Moon Night उर्फ मार्क स्पेक्टर, जिसका जन्म वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे जब हिटलर ने आतंक मचाया हुआ था और नाजीज की बहुत बुरी हालत थी, तो उसकी फैमिली शिकागो अमेरिका में आ गई। लेकिन बचपन में ही बहुत दुख और लड़ाई देखते हुए मार्क को डबल आइडेंटिटी डिसऑर्डर की बीमारी हो गई थी, जिसमें एक बॉडी में ही दो जान आ गई। अगर आपको नहीं पता तो आपको हाउसफुल वाला अक्षय का कैरेक्टर वो याद ही होगा, सुंडी वाला, एकदम वैसे ही। इस बच्चे में एक मार्क और दूसरा जैक। तो ऐसे ही जिंदगी में बड़े होते होते मार्क अमेरिकन मिलिट्री में शामिल भी हो जाता है, लेकिन उसकी बीमारी के चलते हुए, मतलब उसकी दूसरी जान जैक के कारण उसे निकाल दिया जाता है। फिर वो कुछ टाइम सीआईए में भी रहता है और बाद में वो सब छोड़ छाड़ के एक छपरी बन जाता है। लोल्स, मेरा मतलब एक आज़ाद पंछी बन जाता है जिसको अभी एक स्पेशल एजेंट के जितना एक्सपीरियंस हो चुका है। और ऐसे ही छोटे बड़े मिशंस करते हुए वो बुशमैन नाम के एक बंदे के साथ इजिप्ट पहुंच जाता है और वहां पे मार्क की बुशमैन के साथ लड़ाई हो जाती है और मार्क हार जाता है और मरने की हालत में होता है। तो कुछ देर बाद वहां के लोकल्स उसे बचाते हैं, तो उसके सामने वहां इजिप्ट का एक भगवान आता है और वहीं से उसकी बॉडी में तीसरी जान एंटर हो जाती है, मतलब कि Moon Night की। यहाँ साला एक जान का बोझा नहीं उठाया जाता, उसमें तीन तीन आ गई हैं। सोचो क्या हाल होगा उसका। तो यहीं से उसने रात को Moon Night बन के बुराई से लड़ना शुरू कर दिया। अब इस सीरीज की कहानी बिल्कुल कॉमिक्स के जैसी तो नहीं होने वाली, लेकिन काफी हद तक मिलती जुलती ही नजर आ रही है ट्रेलर से। और हो सकता है कि आगे चल के Moon Night हमें एवेंजर के साथ मिलता हुआ दिखाई दे, लेकिन अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है, जो इस सीरीज की सक्सेस के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो ट्रेलर देखकर कहानी ऐसी लगती है जिसमें स्टीवन नाम का एक बंदा अमेरिका में रहता है और उसे वही डबल आइडेंटिटी वाली बीमारी है। तो वो रात को अपने आप को बांध के सोता है और एक दिन म्यूजियम में जाने के बाद उसे अपने अंदर Moon Night दिखने लगता है। और फिर एक पुराने फोन पे कॉल आती है।
हेलो।
ओह my God, तुम जिंदा हो। तुम्हें हो क्या गया है मार्क?
तुमने मुझे माँ क्यों कहा?
जिसमें एक लड़की उसे माँ कह के बुलाती है। तो लगता है जैसे वो किसी मरने वाली सिचुएशन से गायब हो गया था और अब ये लड़की माँ को ढूंढ रही है और फिर नैनों में सपना, सपने में सपना और सपना के साथ क्या क्या होता है वो तो हमें 30 मार्च को ही पता चलेगा। तो आज की लिस्ट में इतना ही। बाकी अगर आपको ये लिस्ट पसंद आई तो थोड़ा सा टाइम निकाल के अपनी Facebook आईडी पे भी शेयर कर सकते हैं ताकि आपके दोस्त भी हमारे साथ Lockdown Entertainment पे जुड़ सकें। Like, share and subscribe Lockdown Entertainment. Thanks for watching. जितना हो सके घर में रहें, सेफ रहें, अपने और अपनों का ख्याल रखें।